हेलो फ्रेंड्स, आजकल सर्दियों का मौसम है, सर्दियों में हरी सब्जियां बहुत मिलती हैं। तो आज मैं आपके साथ एक परांठे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये हमारी उन्हीं हरी चीज़ों से बनी है। मेन इसमें methi है और methi के साथ मेरे घर में जो भी हरियाली वाली चीज़ें थी वो सारी मैंने इसमें ऐड कर दी है और बहुत ही टेस्टी परांठा बना है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इस परांठे को बनाने के लिए मैंने ली है methi. तो आप देख सकते हैं एक छोटा बंडल methi का लिया है मैंने। कुछ पत्ते मेरे पास palak के थे और थोड़ा सा हरा धनिया लिया है। तो आप इसमें methi की क्वांटिटी ज़्यादा रखें। तो इन्हें अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद आप इस तरह से इसको चॉप कर लें, इसे बारीक काट लें। methi की क्वांटिटी हमें ज़्यादा रखनी है। तो इस तरह मैंने इन सभी चीज़ों को बारीक काट लिया है। अब इसके बाद हम इसको थोड़ा सा पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है, तेल वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। सारा ये मिक्सचर इसमें डाल देंगे हम और अपनी गैस की फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पे हम इसको इस तरह से पकाएंगे दो से तीन मिनट तक, ताकि इसके अंदर का सारा मॉइस्चर निकल जाए। तो देखिए लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं मुझे। तो मैं अब इसको ऑफ़ कर दूंगी और इसको ठंडा होने दूंगी इस मिक्सचर को। ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तब हम इसका डो बनाएंगे। तो इसको हम ठंडा होने देंगे। आटा गूंदने के लिए यानी कि डो बनाने के लिए मैंने एक कप लिया है गेहूं का आटा। आप एक कटोरी ले लीजिए और उसी से सारी मेजरमेंट्स करें। अब एक कप गेहूं के आटे के अंदर मैं डालूंगी आधा कप बेसन और साथ ही मैं इसके अंदर ये मसाले डालूंगी जिसमें बारीक कटी हरी मिर्च है, नमक है, हल्दी है, ajwain है, अदरक है और roasted jeera और dhania powder है एक छोटा चम्मच। अच्छे से हमने अपने बेसन और आटे को मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर मैं ये सारे मसाले डाल दूंगी। नमक मैंने स्वाद के अनुसार डाला है, तो आप इस बात का ध्यान रखें। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे हमारा मिक्सचर, जो हमने ग्रीन मिक्सचर तैयार किया वो ठंडा हो चुका है। मिक्सचर को ठंडा होने पे ही अपने आटे के साथ आप मिक्स करें, गरम नहीं डालना है हमें, तो इसे बिल्कुल ठंडा होने पे ही मिक्स करें। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर मैं डालूंगी एक छोटा चम्मच रिफाइंड oil. तो ये एक टीस्पून रिफाइंड oil डाला है मैंने और गुनगुने पानी के साथ मैं इस डो को नीड करूंगी। एकदम बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है हमें, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है इसमें, बहुत कम मात्रा में इसमें पानी जाएगा। तो इसे अच्छे से आप नीड कर लें। आखिर में अपने हाथ पे आप थोड़ा सा oil लगाएं और अपने इस डो को इस तरह से अच्छे से नीड करें ताकि ये स्मूथली नीड हो जाए। और इसके बाद आप इसे कवर कर लें। तो देखिए हमारा आटा बहुत अच्छे से गुन गया है। अब इसको हम कवर कर लेंगे और करीब पंद्रह मिनट के लिए हम इसको रेस्ट करने देंगे। तो पंद्रह मिनट के लिए आप इसको ढक के रख लें।
पंद्रह मिनट के बाद हमारा डो सेट हो गया है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ ले लेंगे। तो इतना पोर्शन मैंने लिया है। इसे अब हम ड्राई फ्लावर में यानी कि सूखे आटे में इस तरह से बेलेंगे। अपने उंगलियों से बेलें आप इस तरह से। थोड़ा गोल कर लें इसे और इस तरह की एक राउंड रोटी बनाएँगे हम। ड्राई आटे की ज़रूरत हो तो ड्राई फ्लावर में दोबारा से इसको आप इस तरह से लगाएँ और रोल करें। अब इसको oil ब्रश करेंगे हम अच्छे से। मैं एक स्क्वायर परांठा बना रही हूँ तो हर लेयर में मैं oil ब्रश करूँगी। देखिए इस तरह से। और फिर से हम इसे ड्राई फ्लावर की हेल्प से इस तरह से बेलेंगे। तो एक स्क्वायर परांठा बनेगा मेरा ये। आप चाहें तो राउंड बनाएँ या स्क्वायर पर इस तरह से बनाने से जो अंदर की लेयर है वो बहुत ही अच्छी बनती है और खाने में बहुत अच्छा लगता है परांठा। तो मेरा तवा गर्म हो चुका है, इसे हल्का सा oil ब्रश करके मैं इस पर ये रख दूँगी और इसको अब हम अच्छे से दोनों तरफ से सेकेंगे और उसके बाद हम इसे oil अप्लाई करेंगे। आप चाहें तो देसी घी भी लगा सकते हैं, नहीं तो हल्का हल्का oil लगाएं, दोनों तरफ से अच्छे से इसे सेक लें। देखिए इस तरह से। तो इस तरह से आप किसी स्पैचुला से इसको प्रेस करके दोनों तरफ से सेकें। इससे क्या होता है कि एक बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है इसका और ये थोड़ा क्रिस्प बन जाता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो हमारा जो परांठा है वो तैयार है। आप इसे चाहें तो दही के साथ खाएं या बटर के साथ, ये आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है। तो देखिए हमारा परांठा तैयार है। इसी तरह आप बाकी परांठे भी बना लें। तो ये बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है। आप एक बार ज़रूर इस तरह से परांठे बना के देखें। पहले अपनी हरी सब्जियों को आप पका लें ताकि उनका मॉइस्चर निकल जाए और फिर उससे आटा गूंदें तो बहुत ही टेस्टी परांठे बनते हैं। I hope आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.